नमस्कार, मैं दिव्या, आज के इस रोजगार समाचार में आपका स्वागत है। सरकारी बैंक में नौकरी करने की चाह रखने वाले उम्मीदवारों के लिए अच्छी खबर है। दरअसल सफाई कर्मचारी और Sub Staff के चार सौ चौरासी रिक्त पदों पर सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया द्वारा भर्ती निकाली गई है। यह भर्ती Gujarat में छिहत्तर पदों पर, Madhya Pradesh में चौबीस पदों पर, Chhattisgarh में चौदह पदों पर, Delhi में इक्कीस पदों पर, Rajasthan में पचपन पदों पर, Odisha में दो पदों पर, Uttar Pradesh में अठहत्तर पदों पर, Maharashtra में एक सौ अठारह पदों पर, Bihar में छिहत्तर और Jharkhand में बीस पदों पर आए हैं। आवेदन करने की अंतिम तारीख 16 January 2024 है। इच्छुक उम्मीदवार इसके आधिकारिक website central bank of India dot C O dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। यदि बात करें इस भर्ती के लिए उम्मीदवारों से लिए जाने वाले आवेदन शुल्क के बारे में, तो जो उम्मीदवार सामान्य ओबीसी ईडब्ल्यूएस वर्ग से आते हैं उन्हें आवेदन शुल्क के रूप में आठ सौ पचास रुपये देने होंगे। वहीं एससी एसटी वर्ग के उम्मीदवारों और दिव्यांगजनों से आवेदन शुल्क के रूप में एक सौ पचहत्तर रुपये लिए जाएंगे। चलिए अब जानते हैं इस भर्ती के लिए उम्मीदवारों के पास क्या पात्रताएं होनी चाहिए। तो वैसे उम्मीदवार जिन्होंने दसवीं की परीक्षा उत्तीर्ण की है, साथ ही उन्हें लोकल भाषा की भी समझ है, तो वे इस भर्ती के पात्र माने जाएंगे। बात करें उम्मीदवारों के आयु सीमा की, तो उम्मीदवारों की न्यूनतम आयु अठारह वर्ष और अधिकतम आयु छब्बीस वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। आयु की गणना इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस से की जाएगी। हालांकि अधिकतम आयु सीमा में आरक्षित वर्गों को छूट दिए जाएंगे। यदि बात करें इस भर्ती के लिए उम्मीदवारों के चयन प्रक्रिया के बारे में, तो उम्मीदवारों का चयन ऑनलाइन लिखित परीक्षा और स्थानीय भाषा के टेस्ट के माध्यम से लिया जाएगा। ऑनलाइन परीक्षा आईबीपीएस द्वारा लिए जाएंगे। परीक्षा नब्बे मिनट की होगी, जिसमें इंग्लिश दस नंबर के, जनरल अवेयरनेस बीस नंबर के, एलिमेंट्री अर्थमेटिक बीस नंबर के और रीजनिंग बीस नंबर के पूछे जाएंगे। यानी कि परीक्षा कुल सत्तर नंबर की आयोजित होनी है। जो भी अभ्यर्थी ये परीक्षा पास करेंगे उसके बाद उनकी स्थानीय भाषा में परीक्षा तीस नंबर की ली जाएगी। आइए अब आखिरी में जानते हैं उम्मीदवार इस भर्ती के लिए आवेदन कैसे कर सकते हैं। तो आपको बता दें कि इस भर्ती के लिए आपको सबसे पहले इसके आधिकारिक वेबसाइट पर जाना होगा। इसकी चर्चा हम पहले भी कर चुके हैं, साथ ही इसका लिंक हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे रखा है। आप चाहें तो यहाँ से भी डायरेक्ट जा सकते हैं। इसके होम पेज पर आने के बाद करियर विद अस के टैब पर क्लिक करें, फिर करंट वैकेंसी के ऑप्शन पर जाए। यहाँ, यहाँ आने के बाद आपको Safai Karmachari पद भर्ती लिंक आसानी से मिल जाएंगे। साथ ही यहाँ नोटिफिकेशन और भर्ती से संबंधित अधिक जानकारी भी मिल जाएगी। उसके बाद यहाँ से भर्ती प्रक्रिया शुरू करें। आप आवेदन में मांगे जा रहे सभी जानकारी और दस्तावेजों को अपलोड कर दें, फिर शुल्क का भुगतान करें। आपके आवेदन पूरे हो जाएंगे। भविष्य के लिए आवेदन की एक छाया प्रति अपने पास जरूर रख लें। आज के लिए फिलहाल इतना ही। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद।